Hello students, welcome back to my channel GURUSAJJAD. आज हम लोग फिर जानेंगे, पढ़ेंगे एक नया चैप्टर NIOS का। आज का हमारा सब्जेक्ट है English, English 302 SENIOR SECONDARY NIOS। इस चैप्टर में हम लोग, इस बुक का हम लोग पहला चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जिस चैप्टर का नाम है My First Step. My First Step. इस चैप्टर में हम लोगों को नरेटर ने बताया है कि वो क्रिकेटर नहीं बन पाते अगर उस दिन उनके वो ईगल आई रिलेशनशिप वाले अंकल नहीं आते। आइए इस वीडियो को हम लोग आगे बढ़ाएँगे और एक मिस्ट्री क्रिकेटर के बारे में जो हमारे हिंदुस्तान यानी कि इंडियन क्रिकेट के लेजेंड बने, उनके बारे में आज हम और आप जानेंगे, पढ़ेंगे किस तरीके से हमें इंडियंस को एक महान क्रिकेटर मिले सिर्फ और सिर्फ उनके अंकल, जिनका नाम चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ, मिस्टर नारायण मसुरेकर था। मैं चाहता हूँ आप सभी स्टूडेंट्स को और मेरे व्यूअर्स को कि मेरे इस चैनल को प्लीज प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अदर्स लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया, बढ़ेगा इंडिया। सो माय फ्रेंड्स, आज हम लोग जिस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे उस चैप्टर का नाम मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि उस चैप्टर का नाम है My First Step. इसमें हम लोग पढ़ेंगे। आइए हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। I may never have been become a cricketer and this book would not certainly written if an eagle-eyed relation Mr. Narayan Masurekar, जो कि इस चैप्टर के बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर हैं, इस नाम को आप लोगों को याद रखना है क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चंस आएँगे, what was the name of the narrator's uncle. तो आपको ये सारी चीजें नोट डाउन कर लेनी है अपनी कॉपी में, ताकि आपको जब ये क्वेश्चंस आंसर सेशन स्टार्ट हो तब आप इसको आराम से आसानी से याद रखें और तुरंत ही दे पाए। Had not come into my life the day I was born. तो when was the narrator born? The date is given, it is 10th July 1949. Date एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आप लोग प्लीज नोट डाउन कर लें इस सब्जेक्ट को पढ़ने के लिए, इस चैप्टर को पढ़ने के लिए ये सारी डेट्स आपको बहुत काम आने वाली हैं, तो आपको ये जानकारी जरूर लेनी चाहिए। जो कि डेट है 10th जुलाई 1949।
It seems that नान काका, नान काका ये जो नरेटर हैं वो अपने इस अंकल जिनका नाम क्या बताया था मैंने आप लोगों को, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ कि उनका नाम मैंने आप लोगों को क्या बताया था। नान काका who had come to see me in hospital on my first day in this world, noticed a little hole near the top of my left, left ये होती है left, ठीक है, left ear lobe. The next day he came again and picked me the baby lying on the crib next to my mother, जो कि एक बच्चे को जहां पे रखा जाता है हॉस्पिटल्स में, वो मदर के बेड के जस्ट सामने में बच्चों को रखा जाता है ताकि वो किसी भी समय उन्हें उन बच्चों को फीडिंग के लिए इस्तेमाल कर सके। To his utter horror, he discovered that the baby did not have the hole on the left ear. Next day जब वो आए, कौन? नान काका, जिनका नाम मैंने आप लोगों से पूछा है कि आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि उनका नाम क्या है, जिन्हें नरेटर जो कि फ्यूचर में हमारे इंडियन क्रिकेट के लेजेंड बने, उनके अंकल का नाम क्या है, ये आप सब मुझे इस वीडियो को देख करके बताएंगे कि उनके अंकल का नाम क्या है। सो, इससे मुझे पता चलेगा कि आप लोग मेरे वीडियो को सिर्फ सुन रहे हैं या ध्यान से सुन रहे हैं। A frantic search of all the cribs in the hospital followed. Uh, cribs, cribs मतलब छोटे बच्चे। अमूमन क्या होता है हॉस्पिटल्स में हम और आप ये देखते हैं, आ, कुछ नर्सेज जो है बच्चों को, बहुत सारे बच्चों को, जो मल्टीपल बच्चे होते हैं भाई हॉस्पिटल में बहुत सारे बच्चे होते हैं, उनको लेकर के जाती हैं और एक साथ नहा नहलाने के लिए। तो वहां पे क्या होता है, कभी कभार बच्चे एक्सचेंज हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं बच्चे? एक्सचेंज हो जाते हैं। तो इसलिए आ, क्या किया जाता है आ, कि इसमें इस समय हमें हमारे गार्जियंस को चाहिए बहुत ही ज्यादा सावधानी बरतने की। नहलाने के टाइम में जब नर्स लेकर के गई थी हमारे नरेटर को, जिनका नाम अभी तक मैंने आप लोगों को नहीं बताया है क्योंकि अगर मैं नाम बता देता हूं तो आप लोगों को ये चैप्टर उतनी ज्यादा क्लियर नहीं होगी। तो नाम जानने के लिए इस चैनल को, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें क्योंकि नाम आगे में आने वाला है। तो वो जो है बेबी, स्मॉल बेबी जो हमारे नरेटर हैं, वो एक्सचेंज हो गए थे। एक्सचेंज हो गया हॉस्पिटल में, वो भी किसके बच्चे के साथ? एक फिशर वुमन के बच्चे के साथ। यानी कि नरेटर आज हमें यह बताना चाह रहे हैं कि अगर वो उस दिन उनके अंकल, जिन्हें वो नान काका कह करके पुकारते थे, अगर वो उस दिन उनके लाइफ में, उनकी जिंदगी में नहीं आते तो आज वो शायद क्रिकेटर ही ना होते बल्कि एक मछुआरा होते, फिशरमैन होते। तो भाई फिशरमैन क्यों होते? क्योंकि जिनसे, जिस बच्चे से उनकी अदला बदली हुई थी, वो बच्चा किसका बच्चा था? वो बच्चा एक फिशर वुमेन यानी कि मछुआरी का बच्चा था, मछुआरों का बच्चा था। तो आज हमें वो इंडियन क्रिकेटर शायद आपके और मेरे साथ नहीं होते। इस चैप्टर को कंटिन्यू करते हुए हम लोग जानेंगे how did Sunil began playing cricket, who helped to develop his talent as a cricketer. Let's read on. आइए हम लोग पढ़ते हैं कि वो क्रिकेट कैसे वो उन्होंने खेलना शुरू किया। सुनील, मैंने नाम बता दिया आप लोगों को, तो चलिए मैं आज अभी आप लोगों को ये बता देता हूँ कि उनका नाम और वो महान cricketer mister SUNIL GAVASKAR sir थे। ये किसी ऐसे वैसे इंसान के बारे में ये चैप्टर नहीं है, ये हमारे इंडियन क्रिकेट के legend mister SUNIL GAVASKAR sir की पर्सनल जिंदगी के बारे में बात है कि बचपन में जब वो जन्म लिए थे hospital में उनकी अदला बदली हो गई थी। किसके साथ? फिशर वुमन के साथ, फिशर वुमन के बच्चे के साथ। आज अगर वो अदला बदली उनके uncle मिस्टर मा, आ, आ, मैं तो नाम नहीं बताने वाला हूँ, आप लोग मुझे बताने वाले हैं कमेंट सेक्शन में जाकर के कि उनके uncle का नाम क्या था। तो जिन्हें वो नान काका पुकारते थे, ये मैंने आपको बताया है। और इस वीडियो के शुरुआत में मैंने उनके uncle नान काका का नाम मैंने आपको बताया है। और एक बात वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आप लोगों से ये पूछना चाहता हूँ कि बिना पीछे जाए, वीडियो के पीछे जाए, आप लोग मुझे बताएँ मिस्टर SUNIL GAVASKAR sir जी का डेट ऑफ बर्थ। ये जरूर दो चीजें, दो क्वेश्चंस मैंने अब तक आपको कर ली हैं कि आप लोग इस दो चीज का आंसर मुझे, इन दो क्वेश्चंस का आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर बताएँ। तो आइए हम लोग जानते हैं, अ, इस चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट 1.2 सेक्शन 2 में क्या है। इसमें हम लोग को पता चलेगा कि मिस्टर, अ, SUNIL GAVASKAR sir किस तरीके से वो क्रिकेट खेलना उन्होंने शुरू किया। देखिए, मिस्टर SUNIL GAVASKAR sir के जो फादर थे वे भी क्रिकेट ही खेला करते थे, हालाँकि उन्होंने क्लब क्रिकेट ही खेला है और बहुत ज़्यादा उन्होंने नहीं खेला, लेकिन क्रिकेट उनके ब्लड में था, क्रिकेट उनके ब्लड में था, जिसकी वजह से उनके बचपन से ही उनको क्रिकेट में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट था। बचपन में वो क्रिकेट अपनी मम्मी के साथ खेला करते थे और वो गली क्रिकेट भी खेला करते थे। और गली के क्रिकेट खेलते समय उन्होंने अपनी मम्मी के एक स्ट्रेट ड्राइव जब उन्होंने लगाया, उनकी मम्मी का नाक उन्होंने तोड़ दिया था, जिससे बहुत भारी ब्लीडिंग हुई। ये देख करके मिस्टर SUNIL GAVASKAR घबरा गए कि जा अब तो भाई मार पड़ने वाली है।
अब तो भाई मार पड़ने वाली है, बड़ी जबरदस्त मार पड़ने वाली है। लेकिन मिस्टर SUNIL GAVASKAR के मदर तो भाई लेजेंड की मम्मी है, कोई ऐसी वैसी तो मम्मी है नहीं वो। उन्होंने जो स्प्रेड दिखाया अपने बच्चों को, अपने बच्चे की उस हॉबी को, उस स्पिरिट को, उन्होंने वापस से अपने उस, आ, ब्लीडिंग को पोछा, पोछ करके वापस से वो बॉलिंग में आ गई। हाँ भाई, वापस से बॉलिंग में आ गई वो। और उन्होंने हमारे महान क्रिकेटर को बचपन से ही एक बड़ा प्लेटफॉर्म दे दिया जो कि इस दुनिया में कोई भी नहीं दे सकता, क्योंकि माँ के अलावा इतनी बड़ी प्लेटफॉर्म भाई कोई नहीं दे सकता। नाक फूट गया, बेटे ने स्ट्राइट स्ट्रेट ड्राइव लगाया, नाक फोड़ दिया, ब्लीडिंग हो गए। मम्मी ने नाक पोछा, नाक पोछने के बाद तुरंत ही बॉलिंग करने लगी ताकि उनका बेटा आगे कुछ अपने इंटरेस्ट को बढ़ाता चला जाए और अपने जीवन का लक्ष्य को हासिल करे। चैप्टर को हम लोग आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते वक्त हम लोग ये भी जानेंगे कि उनके और भी रिलेटिव्स जो थे और उनके एक और अंकल जिनका नाम था मिस्टर माधव मंत्री, जिन्होंने इंडिया के लिए 4 ऑफिशियल्स गेम खेले हैं और उनके पास, अ, फर्स्ट क्लास गेम उन्होंने खेला है। उनके अंकल ने जो, अ, उनके अंकल ने खेला है और उनके अंकल से जो है मिस्टर SUNIL GAVASKAR सर बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड थे। और, अ, उनका फेवरेट टाइम, पास टाइम क्या था वो बता रहे हैं कि my favourite pastime used to be to take out his pullovers and catch them with a sense of longing. I was so attracted by the Indian, uh, test pullovers that once I even dared to ask him if I could take one, since he had so many. My uncle told me that one has to sweat, sweat and earn the Indian colors, the India colors, and I too should work hard to earn the distinction. This is the lesson I have never forgotten. जब उन्होंने अपने अंकल से वो पुल ओवर्स मांगे, उन्होंने कहा कि इन पुल ओवर को कमाने के लिए भाई बहुत मेहनत करनी पड़ती है, पसीना बहाना पड़ता है, ये हर किसी को नहीं मिलती। आज हमारी गली में, हमारे पड़ोस में कितने ही बच्चे क्रिकेट खेलते हैं। आप भी खेलते हैं, आपके दोस्त भी खेलते हैं, आपके पड़ोसी भी खेलते हैं। कितनों के पास है ये इंडियन जर्सी? कितनों के पास है? अगर आपके पड़ोसी में से किसी को ये जर्सी मिली है, वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं।
वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। फिर आगे हम लोग चैप्टर को पढ़ते हैं। The large number of trophies he had won. What I liked most was the stump bearing the autograph of the 1952 India and England teams. And I loved to linger over the autograph of every player. उन्हें बहुत ही ज्यादा पसंद था वो ऑटोग्राफ वाला विकेट स्टंप्स। कौन से साल का? 1952। uncle का नाम माधव मंत्री, जिन्होंने इंडिया के लिए चार ऑफिशियल फर्स्ट क्लास गेम्स खेला था। Right from the beginning, I wanted to become a batsman and I hated losing my wicket. This became such an obsession with me that if the rest of the boys ever got me out, I would fight and eventually walk home with the bat and the ball. ये देखिए हमारे मिस्टर SUNIL GAVASKAR सर कितने, कितने बदमाशियां करते थे बचपन में। जब उन्हें उनके दोस्त यानी कि टीममेट्स में से प्लेयर्स जब उन्हें आउट कर देते थे, वो झगड़ा कर लेते थे और झगड़ा करके अपना बैट और बॉल वो ले करके घर को निकल लेते थे। क्यों? क्योंकि उन्हें आउट होना नहीं पसंद था, आउट होना पसंद नहीं था। अब चूंकि बैट और बॉल के मालिक वही होते थे तो वो आउट हो जाते थे। उसके बाद उन लोगों ने, उनके पूरे टीम्स ने एक ये बनाया, प्लान किया कि भाई अब जो मेजोरिटी बोलेगी उस बात को माननी पड़ेगी। तो उन्होंने खेला है। Among these early comrades with whom I played were the Ambe brothers, Ambe brothers, the Mandrekar brothers and several others who made up our team. इन लोगों के साथ उन्होंने बचपन में अपना गेम खेला है। These trophies were small white metal cups for which we all contributed and bought for as little as rupees 1.5. ये लोग आपस में मैच रखते थे। मैच रखने के बाद उस एक ट्रॉफी शेयर करते थे, जिस ट्रॉफी का नाम हो, जिस ट्रॉफी का प्राइस उन्होंने अभी हम लोगों से शेयर किया है 1.5 रहता था। तो इस चैप्टर को आज हम लोग यहीं पे कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर को आज हम लोग यहीं पे कंप्लीट करेंगे और कंप्लीट करने के बाद मैं आप लोगों को अगले वीडियो में इस चैप्टर के रिलेटेड क्वेश्चन आंसर सेशंस लेने वाला हूं। मैं आप लोगों को हेल्प करने वाला हूं कि इसमें जो कॉन्टेक्स्ट 1 में, कॉन्टेक्स्ट 2 में, one point, uh, one point one and 1.2 में जो क्वेश्चंस दिए गए हैं उसको सॉल्व किस तरीके से हम लोग करेंगे, उसके आंसर्स क्या है, क्वेश्चंस क्या-क्या दिया हुआ है बुक्स में, इसका मैं आप लोगों को सॉल्व करके बताने वाला हूं। तो आप लोग, अ, मेरी अगली वीडियो को ज़रूर देखें और उसे इस वीडियो को Please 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 like करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन प्रेस करें ताकि अगला वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं आप लोगों तक वो सबसे पहले पहुंच जाए। मैं आप लोगों से आज एक बात बता देना चाहता हूं कि मैं इस पूरे सिलेबस को ओवर Online Classes में आप लोगों को देने वाला हूं, जो आप सभी स्टूडेंट्स इसे Free ऑफ कॉस्ट आप लोग एक्वायर कर सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरी टीचिंग्स में कुछ भी, अ, सजेशंस देने हैं, प्लीज़ आप मुझे दें। कोई क्वेश्चंस पूछना है, प्लीज़ प्लीज़ क्वेश्चंस करें, अ, कमेंट बॉक्स में जा करके क्वेश्चंस करें। मैं कोशिश करूंगा कि आप सबों को आंसर देने का, हर एक स्टूडेंट्स का आंसर दे।